जै गुरुदेव जी माराज, स्वागत है आप सबका हमारे यूटूब चैनल में आसा करते हैं, आप सभी लोग गुरुदेव की किरपा से कुशल मंगल होंगे। किसी के जीवन में हमेशा अच्छा समय नहीं रहता है। जीवन में कभी बुरा समय आता है और कभी अच्छा समय आता है। समय खुशियों से भरा आता जाता है। परंतु कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जिनका जीवन पाफी कथनाईओं से काफी संक्राटों से गुझरद रहा होता है। वो जो भी काम करते हैं या करने की सोचते हैं तो सभी काम में असपलता ही प्राप्त होती है ऐसे समय में बे लोग जानना चाहते हैं कि उनका अच्छा समय या अच्छा बक्त कब सुरू होगा अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है तो आप इन पांज संक्यटों से जान सकते हैं कि कबसे आपका सुब्ख समय शुरू होने वाला है इस संसार में हर इनसान का समय कभी अच्छा होता है तो कभी बुरा भी होता है समय एकसा समान नहीं रहता है वह हमेशा बडलता रहता है जीवन में हर बेक्ती के सुख दुख अच्छा बुरा समय आता जाता रहता है समय का चक्र चलाइमान होता है वह हमेशा बडलता रहता है पर इस समय से परेसान होकर कुछ लोग बुरी तरह से तूट जाते हैं निरासा से घर जाते हैं, तो भही कुछ लोग बिपरीत, परिस्ति में भी हर अच्छे बुरे समय का डट कर मुकाबला करते हैं. याद रखे, समय हमेशा एक समा नहीं रहता है, कभी अच्छा समय आता है, तो कभी बुरा समय भी आता है. बुरा समय बीतते हुए देर नहीं लगती है बस उससे निरास होकर आपको खुद को बिखरने से बचाने की कलाव आनी चाहिए यदि बुरा समय होगा तो जाहिर सी बात है कि काम में रुकाबते आएंगी किसी भी कालिय को आसानी से कर पाना मुश्किल हो जाएगा सपल्था जल्द ही हासिल नहीं होगी ऐसे समय में हर इंसान के मन में एक बात जागिर्थ होती है या वे सोचता है कि उसका ये बुरा समय कब जाएगा और अच्छा समय कब आएगा अच्छा समय आने का आपको क्या संकेत मिल सकते हैं आप कैसे पैचान सकते हैं आपका अच्छा समय अब सुरू होने वाला है और बुरा समय अब जाने वाला है तो अब देर ना करते हुए चलते हैं उन संकेतों की और जो आपको अच्छा समय आने से पहले दिखते हैं या उन संकेतों का आपको ऐसास होता है पहला अद्बु संकेत इस प्रिकार है कि आप कहीं जा रहे हैं आपको कहीं भी रास्ते में कुछ रुपए पड़े हुए गिरे हुए मिल जाएं तो समझ लीजिए कि अब आपका अच्छा समय आने वाला है आप बहुत परिसान हैं और अचानक से पड़े हुए रुपों का मिलना इस बात की और सारा करता है कि आपके घर परिवार में और आपके जीवन में माल लच्छिमी की किरपा बरसने वाली है अब आपको ये समझ लेना चाहिए कि आपकी आर्थिक इस्तती पहले से अधिक अच्छी और मजबूत होने वाली है आपकी जीवन में चल रही सभी परिसानियों का अंत होने वाला है आपको अब प्रितेक कारियों में सपलता मिलने वाली है आपको अब समझ लेना चाहिए कि हर जगे आपको उन्नती मिलना तैह है अब दूसरे संकेत की ओबढ़ते हैं दूसरा संकेत इस प्रिकार है अगर आपके घर के आगन में या दरवाजे के मुख दोआर पर आख का पेड़ उगता है जिसे लोग अकवा का पेड़ भी कहते हैं इसकी पती अगर तोड़े तो इसमें सपेद दूद जैसा निकलता है लोगों का मानना है ये दूद अगर किसी की आख में पड़ जाए तो भै अंधा हो सकता है लेकिन इस पेड़ का आपके आगन या आपके दरवाजे के मुक दोआर पर होना बड़ा ही सुप संकेत और सकारातमक संकेत होता है इस आख के पेड़ पर भोले नात का निवास रहता है आप समझ सकते हैं कि अब आपका अच्छा समय जल्द ही सुरू होने वाला है और बुरा समय अब जाने वाला है बस आपको सुबह उठकर एक लोटा जल्द का इस पेड़ पर चड़ाएं आर्क के पेड़ का उगना बहुती सुप माना जाता है अब चलते हैं तीसरे संकेत की ओर तीसरा संकेत इस प्रिकार है अगर आप जीवन में किसी कठिन परिस्टि से गुजर रहे हैं तब पक्षियों का आना उनका घर के मुख द्वार पर आना बहुती अच्छा और सुप संकेत है इसके साथ साथ गोरिया ये च्ड़िया आपके घर में प्रिविश करती है भाग घुसला बनाती है और आपके घर में कुछ देर ठहरती है तो इसको भहुती सुप संकेत माना जाता है ये जीवन में सकारात्मक बदलाव है और आपकी उन्नती का संकेत है आपके जीवन में चल रही परेसानिया आपकी समस्त विपत्तिया अब जल्द ही दूर होने वाली है आपको अब हर कारिये में चाहेवे नौकडी हो या आपका कोई विवसाय अब सपलता मिलना निश्चित है आपका अब संपूर्ण भविस बदलने वाला है अब आपको हर जगए उन्नती ही उन्नती मिलने वाली है आपकी सारी परेसानियों का अंध होने वाला है अब आपको चाहिए कि पक्षी और चडियाओं को दादा और पाली रखने की आवास सकता है अब चलिए चौता संकेत की ओबड़ते हैं चौता संकेत इस प्रिकार है अगर आपको सपने में मंत्रों की गून सुनाई देती है जैसे राम नाम की गून्च तो ये भी बड़ा सुप संकेत माना जाता है आपको अगर ओम मंत्र की गून सुनाई देती है तो ये भी सकारात्मक बात है सपनों में मंतरों की गून, घंटों की आवाज और संग की आवाज सुनाई देना बहुत ही सुप संकेत माना जाता है इसके साथ साथ अगर सपने में आपको पित्रों के दर्सन हो जाएं तो ये भी बहुत सुप है सपने में पित्रों का दर्सन होना कोई आम बात नहीं है पित्रों का स्वपन दर्सन इंसान का अच्छा समय सुरू होने का संकेत देता है वो लोग बहुती धनवान होते हैं जिने सपने में पित्र दर्सन होते हैं ये इस बात को दर्साता है कि पित्रों का आसिवाद आप पर सदा बना हुआ है पर ये भी आपको ध्यान देना चाहिए कि पित्रों का दर्सन मुश्कराते हुए पिर्सन मुद्रा में और आसिवाद देते हुए आपको होना चाहिए अब चलते हैं पाँचम संकेत की ओर पाँचम संकेत इस प्रिकार है कई बार आपने महसूष किया होगा कि आप किसी के करज़दार हैं आपने किसी से करजा लिया है आपको अचानक से एक एक करजा मुक्ति का मार्ग मिल गया हो तो ये इश्वर का बहुत बड़ा साकारात्मर संकेत है इसके साथ पैसों के लेंदेन में आपके पक्ष कोई फैसला आता है तो इसका मतलब ये भी जीवन के लिए भेश सुप संकेत माना जाता है धन के अलग-अलग ये थे कुछ संकेत और लच्छन जो आपको अच्छे दिन या अच्छा समय आने से पहले आपको दिखते हैं या इन लच्छों का आपको जीवन में आवास होता है। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं मिलते हैं अगली एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जाए शियाराम।